Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो में हम साखी हिंदी course b का जो चैप्टर है, एक हम का एक काव्य है, उसके हम 20 MCQ सॉल्व करेंगे। अब जो साखी जिसमें 8 दोहे हैं, आपको ये भी पता होना चाहिए कि आपके टोटल कितने दोहे हैं। 8 दोहे हैं। तो 8 दोहे में से जो भी क्वेश्चंस बनते हैं वो तो हर जगह आपको मिल जाएंगे। सो, जो कवि का इंट्रोडक्शन है एंड जो पाठ प्रवेश है उसमें से मैंने MCQs बनाए हैं, ठीक है। तो जो MCQs इसमें होंगे 20, ज़्यादा से ज़्यादा उसी में से होंगे एंड पेपर में भी उसके आने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना। अगर आपको और MCQ वीडियो चाहिए इसके ऊपर तो आप बता सकते हो कमेंट सेक्शन पे। ओके, सो जैसा कि मैंने बताया 20 के MCQ सॉल्व करेंगे and class 10 Hindi course B का ये चैप्टर है, चैप्टर बेसिकली काव्य है। ओके, पहला क्वेश्चन है, कबीर जी का जन्म कब हुआ था? तो कबीर जी का जन्म कब हुआ था आपको बताना है, 1392, 1397 या फिर 1398 या फिर 1389। ये क्वेश्चन फेमस है एंड पूछा जा भी सकता है, तो इसका सी ऑप्शन होगा 1398। ओके, अब दूसरा क्वेश्चन है, कबीर जी का जन्म कहाँ हुआ था? काशी में, केदारनाथ, कुंभ या फिर कहीं पे नहीं हुआ था? तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन होगा काशी में उनका जन्म हुआ था 1398 में। फिर अब कबीर कबीर मतलब जब कबीर जी मर गए थे, ठीक है, ऑब्वियसली बात है, उसका भी क्वेश्चन आया था कि कौन से ईयर में मरे थे, तो वो उनके मतलब ईयर कितनी थी, कितने ईयर के बाद वो उनका देहांत हो गया था, मर गए थे वो। तो आपको बताना है 110, 120, 130 या फिर 140। इसका करेक्ट होगा 120 की आयु में वो मर गए थे। अब कबीर दास जी के एक गुरु भी थे जिनका नाम क्या था वो आपको बताना है। तो कबीर दास जी के गुरु का नाम गुरु नंद था या फिर गुरु रामानंद था या फिर गुरु रामा था या फिर ये दोनों ही उनके गुरु के नाम थे। तो इसमें से करेक्ट ऑप्शन होगा, आई होप आप सबको ही पता होगा, बी वाला, गुरु रामानंद। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबीर का आविर्भाव ऐसे समय में हुआ था जब, आविर्भाव का मतलब होता है प्रकट होना या उत्पत्ति। ऐसे टाइम पर कबीर जी की उत्पत्ति हुई थी या फिर वो प्रकट हुए थे जब, मतलब प्रकट होने का मतलब ये है कि साखियाँ बनाना शुरू किया था, मतलब ये लिखना, दोहा वगैरह लिखना शुरू हुआ था उनके टाइम पे। तो ये किस टाइम पे हुआ था, किस टाइम पर उनका आविर्भाव हुआ था? तो राजनीतिक, धार्मिक और सामाजिक क्रांतियाँ जब अपने चरम पर थी तब, या फिर राजनीतिक, धार्मिक और सामाजिक क्रांतियाँ शुरू हुई थी, क और ख दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। ओके, तो आपको ये जो कवि परिचय आपका, ये उसी में से क्वेश्चन है। तो अगर आप देखो तो ये पूरी की पूरी लाइन लिखी हुई है कि कबीर का आविर्भाव ऐसे समय में हुआ था जब राजनीतिक, धार्मिक और सामाजिक क्रांतियां अपने चरम पर थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबीर जी अपनी कविता में कैसी चेतना प्रकट करते थे? गहरी सामाजिक या फिर गहरी स्वाभाविक थी उनके उनके जो दोहे में जो चेतनाएं प्रकट होती थी वो कैसी होती थी, स्वाभाविक या फिर सामाजिक? तो ये भी बिल्कुल कवि कवि परिचय से उठाया गया प्रश्न है जो कि बिल्कुल आ सकता है। तो इसका करेक्ट होगा गहरी सामाजिक।
कबीर जी शास्त्र ज्ञान की अपेक्षा में किसको अधिक महत्व देते थे, किस ज्ञान को वो ज़्यादा यू नो मानते थे? तो पोथी के ज्ञान को या फिर अनुभव, पोथी यानी जो मोटी मोटी बुक्स होती हैं उनके ज्ञान को, या फिर अनुभव के ज्ञान को, अनुभव यानी एक्सपीरियंस के ज्ञान को, जो आपने अपनी लाइफ में सीखा है आप उसी को लिख रहे हो, आप लोगों को बता रहे हो, ठीक है, या फिर दोनों, बुक्स का भी और एक्सपीरियंस दोनों ही उनका रहता था, क और ख दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा अनुभव के ज्ञान को। वो शास्त्र ज्ञान के, शास्त्र ज्ञान और पोथी का ज्ञान एक ही चीज़ है, तो शास्त्र ज्ञान का से ज़्यादा वो अनुभव, एक्सपीरियंस में बिलीव करते थे। ओके, कबीरदास जी ईश्वर को क्या मानते थे? निर्विकार, अरूप या फिर क और ख दोनों, ये दोनों ही मानते थे या फिर इनमें से कोई नहीं। तो वो मानते थे, ये बुक में लिखा हुआ कि ईश्वर एक है, निर्विकार है, अरूप है। ओके, ऐसे ये पूरी लाइन लिखी हुई है, तो क और ख दोनों। ये कुछ छोटी छोटी चीज़ें जो आप मिस कर सकते हो, तो वो इस ट्वेंटी एमसीक्यूज में जस्ट कंप्लीट हो जा रही है, कवि परिचय एंड पाठ प्रवेश। बाकी साखी में जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो आपको पता ही है, हालांकि लास्ट में दो क्वेश्चन हमने साखी से इंक्लूड कर रखे हैं। कबीरदास जी की मृत्यु कब हुई थी? Five thirteen, five fifteen fifteen या फिर फिफ्टीन सेवनटीन या फिर फिफ्टीन एटीन। इसका करेक्ट ऑप्शन होगा डी, फिफ्टीन एटीन। नेक्स्ट है, साखी शब्द का अर्थ क्या होता है? साखी, सखी, सुखी, साक्षी क्या होता है? तो ये क्वेश्चन तो बहुत फेमस एंड पूछा भी जा सकता है। तो इस, ये है अब आपका पाठ प्रवेश में, जब पाठ में जाने से, पढ़ने से पहले जो उसके बारे में दिया रहता है, तो इसका करेक्ट होगा साक्षी। साखी का मतलब होता है साक्षी। साखी शब्द जो साक्ष्य से बना है, अब मैंने सोचा इसका एक अलग ही क्वेश्चन क्यों बनाना, मतलब साखी शब्द किस से बना है, तो आपको पता चल जाना चाहिए कि साखी शब्द साक्ष्य शब्द शब्द से बना है। तो अब बताओ इसका अर्थ क्या होता है? प्रत्यक्ष ज्ञान, प्रमाण ज्ञान, ज्ञान या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट होगा प्रत्यक्ष ज्ञान। ओके, ये भी जस्ट लिखा हुआ है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट है एंड ये एक इंपॉर्टेंट है। संत संप्रदाय में सबसे ज़्यादा महत्व किस ज्ञान का होता है? अब आप सोचो कि इतने भारी वर्ड्स हैं, ऐसा थोड़ी ना होगा, इतना पूछा थोड़ी जाएगा डीप में। तो ये बिल्कुल ईजी है कि जो संत संप्रदाय होता है, जो संत वगैरह लोग होते हैं, ठीक है, उनमें सबसे ज़्यादा महत्व किस ज्ञान का होता है? अनुभव के ज्ञान का या शास्त्र के ज्ञान का या फिर इन दोनों के ज्ञान का या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो संत संप्रदाय होता है, जो संत साधु लोग होते हैं, वो किस ज्ञान को ज़्यादा महत्व देते हैं? तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा अनुभव के ज्ञान को, ठीक है। कबीरदास जी के द्वारा रचित साथी साखियों में किन किन भाषाओं का, या साखियों कर लेना, साखियों में किन किन भाषाओं का प्रभाव स्पष्ट दिखाई दे रहा है या फिर दिखाई पड़ता है? ओके, अवधी, राजस्थानी, भोजपुरी, पंजाबी या फिर सभी। तो बिल्कुल सभी, अवधी, राजस्थानी, भोजपुरी, पंजाबी, इन सब का मेल मिश्रण आपको दिखाई देता है उनके साखियों में। कबीरदास जी की भाषाओं को क्या कहकर पुकारा जाता है? पचमेल खिचड़ी, सधुक्कड़ी, या फिर इन दोनों, ये इन दोनों ही नामों से बुलाया जाता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क और ख दोनों, पचमेल खिचड़ी और सधुक्कड़ी दोनों ही नाम से बुलाया जाता है। इसका करेक्ट आंसर होगा क और ख दोनों। साक्षी वस्तुत्व दोहा छंद ही है। अब आपको ये याद रखना, अब इसका भी अलग क्वेश्चन बन सकता था कि साक्षी जो है वो किस दोहा है, तो आपको याद रखना छंद है, ठीक है। जिसका लक्षण है, अब आपको ये दिमाग में बिठा लेना एकदम से, ठीक है। ये फेमस क्वेश्चन है कि तेरह और ग्यारह विश्राम होते हैं एंड चौबीस मात्रा होती है। अब देखो चौबीस मात्रा, चौबीस मात्रा तो बच्चों को याद रहता है सब में, ठीक है। तो अब आपको याद रखना कि इसमें से करेक्ट ऑप्शन कौन है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा फर्स्ट वाला कि तेरह और ग्यारह विश्राम होते हैं, विश्राम, एंड जो चौबीस होती है वो मात्रा होती है। साक्षी की वस्तुत्व दोहा छंद में दिया। तो अब आपके पास ये नेक्स्ट दोहा है, हम घर जालिया आपना लिया मुराना हाथी, अब घर जालो तास का जे चले हमारे साथी। तो अब ये आपके लिए क्वेश्चन है, अभी मैं इसका मतलब भी समझाऊंगी, पर उससे पहले हम क्वेश्चन देख लेते हैं। जो मुराड़ा वर्ड आया है इसमें आप देख रहे हो यहाँ पर ये आया हुआ है, इसका अर्थ क्या है? जलती हुई लकड़ी, ज्ञान रूपी मशाल, या फिर क और ख दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क और ख दोनों, जलती हुई लकड़ी को या मशाल को ही हम क्या कह रहे हैं, ज्ञान रूपी मशाल, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट इसी से रिलेटेड है, कबीरदास जी घर जलाकर किससे बचना चाहते हैं? लालच से, मोह माया से, घमंड करने से, या फिर ज्ञान से? वो किससे बचना चाहते हैं? मोह माया से वो बचना चाहते हैं। और एक और पूछ सकता है कि वो क्या पाना चाहते हैं, तो वो ज्ञान पाना चाहते हैं, मोह माया से बचना चाहते हैं। अब एक बार इसका मतलब देख लेते हैं हम। वो बोलते हैं कि मैंने अपना घर खुद जलाया है इस ज्ञान रूपी मशाल से, यानी इस जलती हुई लकड़ी, जलती हुई लकड़ी को किससे कंपेयर कर रहे हैं? ज्ञान से, ठीक है। कि अगर मैं इससे अपना घर जला देता हूँ तो मुझे ज्ञान की प्राप्ति हो जाएगी और मोह माया से दूर हो जाऊंगा। ये जो घर वगैरह है ये सब मोह माया है, इसको जलाकर मैं मोह माया से दूर हो जाऊंगा और मुझे ज्ञान की प्राप्ति हो जाएगी। फिर वो दूसरी लाइन में बोलते हैं हम घर जालो, जालो मतलब वही चीज़ जलाना, तास का, तास का मतलब उसका, तास का मतलब होता है उसका, ठीक है। इसका मतलब लिख लो, वरना इस पर भी क्वेश्चन बन सकता है तास का क्या मतलब होता है, बट उतना बनेगा नहीं, ठीक है। तो वो बोलते हैं कि अब मेरे साथ भी जो चलना चाहेगा, ठीक है, मेरे साथ भी जो ज्ञान के रास्ते पे चलना चाहेगा, ईश्वर को पाने के रास्ते पे चलना चाहेगा, मैं उसका भी घर जला दूंगा, तास का, उसका भी जे चले हमारे साथ ही, जो हमारे साथ चलेगा। ओके, ये चीज़ हो गई। अब यहाँ नेक्स्ट एक और दोहा है, एक और दोहे पे एक क्वेश्चन है, वो आप देख लो। पोथी पढ़ी पढ़ी जगमुआ पंडित भया न कोई, एक आशिर पीव का पढ़े सुपंडित होई। तो ये दोहा है, इसका मतलब भी हम समझेंगे, उससे पहले हम क्वेश्चन देख लेते हैं। पीव का अर्थ क्या है? पीव का मतलब क्या होता है? प्रिय, प्रेम का, या फिर क और ख दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क और ख दोनों होता है। अगर आप पीव का मतलब सेपरेटली देखो तो प्रिय होता है, ठीक है। अगर दोहे से रिलेटेड देखो तो प्रेम का होता है। तो एक बार देख लेते हैं। पोथी पड़ी पड़ी जग मुआ, मुआ का मतलब होता है कि मरना, ठीक है, कि पोथी पढ़ पढ़ के तो कितने ही पंडित मर गए, ठीक है। मुआ का मतलब होता है मरना। पंडित भयानक होए, बट पंडित आज तक कोई नहीं बन पाया। एक है आशिर पीव का, आशिर का मतलब आपको यहाँ लिखना है, ठीक है, कि क्या होता है अक्षर, ठीक है। तो एक अक्षर अगर आपने प्रेम का या प्यार का पढ़ लिया, ठीक है, प्रिय, ठीक है, प्रिय, प्रिय का मतलब वही हो गया ना, ठीक है, तो आप जो है पंडित बन जाओगे। अगर आपने एक भी प्रेम का अक्षर, ईश्वर के प्रेम का अक्षर अगर आपने पढ़ लिया है तो आप पंडित, तब आप पंडित कहला दोगे। मोटी मोटी बुक्स पढ़ने से जो कोई भी है वो पंडित नहीं कहलाता। इतने सारे पंडित मर, मतलब इतने सारे लोगों ने मोटी मोटी जो है पोथी पढ़ी है, बट आज तक कभी कोई पंडित नहीं बन पाया। ओके, मुआ का मतलब आपको याद रखना है मरना। तो यहाँ पर हमारे ट्वेंटी एम सी क्यूज़ कंप्लीट होते हैं। आई होप इसमें कुछ नया ही सीखने को मिला होगा आपको। एंड जो मैंने इसलिए क्वेश्चंस भी कम रखे हैं ताकि आप इसको देख पाओ, ठीक है। जस्ट वन शॉर्ट रिवीजन में अगर आपको वापस भी रिवाइज करना हो, just go through this video once और ट्वाइस और thrice, okay, before the exam. And अगर आपको और चैप्टर्स पे चाहिए तो आप जस्ट कमेंट करके बता सकते हो, ओके।
इस वीडियो को लाइक कर देना एंड वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करना, क्योंकि ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है। एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। आप चैनल को सब्सक्राइब क्यों करना है? ताकि जितनी भी नोटिफिकेशन आए क्लास सिक्स टू टेंथ की वीडियोस का वो आपको जल्दी से मिल जाए। And thank you very much for watching this video. Goodbye beautiful people.